मौँ जिले में यातायात के पती आमजन को जागरुक करने के लिए पाइक जुलूस निकाल का जागरुक किया गया एसपी ललित कुमार सिंग ने यातायात विभाग पुलिस विभाग और आमजन लोगों द्वारा निकाली गई रैली को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया साथ ही यातायात के पती सजग रहने की अपील भी की आपको बताते हैं कि नगर कोतवाली गाजीपूर तिराहे इस्थित यातायात बूठ से बाइक जागरुकता रैली निकाली गई इस रैली में पुलिस कर्मी सहीथ आम जन सेकडों की संख्या में अपने वाहनों को लेकर भाग लिया रैली नगर छेत के चारुतर ब्रहमर का लोगों को जागरुक किया गया इस दोरान S.P. ललित कुमार सिंग ने कहा कि यातायात निमों के पती लोगों को जागरुक करने के लिए बाइक रैली निकाली गई है इस रैली के माध्यम से लोगों से अपील की गई कि वे हलमेट और सीट बेल्ट का प्रयोग आवर्श्य करें साथ ही सराब के नस्य में और मोबाइल फोन का इस्तमाल बाहन चलाते समय कतर ही ना करें अजिजी पी महोदय के आदेशा नुशार ट्राइफिक अवेरनेस के लिए विसे रूप से रैली निकाली गई है और यह अवेरनेस हैं हेलमेट और सीट बेल्ट के रूप में विसे रूप से है बाकी आन्य जो चीज़ें हैं विसेश रूप से शराप पीजर बाहर ना चलाना या मुबाइल से बात करते हुए बाहर ना चलाना ये जो में में चीज़ें हैं जिससे दुरगटना जाद होती है उस पर विसेश पोकस करने के लिए पुलिस और पब्लिक की एक रैली निगा इद को लेकर के हमारी बहुती पर्फेक्ट सुलच्छा में उसता है हम लोग पूर पेट्रोलिंग के दौरा और हंड़ेड नंबर की मॉबाइल के दौरा और बिसेश मॉबाइल अम लोगों ने चलाया है और महिलाओं की छिड़खानी नाओ इस संबंध में एंटी रोमिय स्कॉर्ट के दौरा प्रयास किया जा रहा है कि कोई त्योहार सान गुर्वर निकले और इसे के साथ कि कोई दुरघटा टाइब ना हो शहर में उसके लिए भी लोगों को ज़्यादा जागरू करने का प्रयास किया जा रहा है जिससे दुरघटना के दौने कोई लाइंड कर दो